प्लांट निउट्रिशन पेड़ पौदों में निउट्रिशन की दो किसमें पाई जाती है ओटोफाइटिक निउट्रिशन हेट्रोफाइटिक निउट्रिशन ओटोफाइटिक निउट्रिशन खुदकार नबताती तघ्जिया ओटोफाइटिक निउट्रिशन वो निउट्रिशन है जिसमें पेड़ पौदे अपनी घजा अपने जिसम के अंदर फोटो सिंथेसिस की मदब से तयार कर लेते हैं ऐसे तमाम पौदे सबस रंग के होते हैं उनमें क्लोरोफिल होता है और वो सूरज की रोशनी की तवनाई को लेकर पानी और कारवन डायकसाइड के जरिया अपने गजा खुद अपने जिस्म के अंदर बना लेते हैं आम पीपल बरगद धान गेहू गन्ना केला और इस तरह के सैक्लो पौदे जो हम लोग देखते हैं यह सब के सब पौटो ट्रॉफिक प्लांट्स है गैर खुदकार नबाताती तगजिया हेट्रो फाइटिक नूट्रिशन यह वो पौदे हैं जो अपनी गजा खुद नहीं तयार कर पाते हैं और यह अपनी गजा के हसूल के लिए दोसरे तरीके अपनाते हैं हेट्रो ट्रॉफ पौदे चार तरह के होते हैं परासाइट्स यानी तुफैली पौदे सेप्रोफाइट्स यानी गलाजद खौर पौदे सिंबायोंट्स यानी हम्शरीक पौदे इंसेक्टिवरस प्लांट्स यानी किर्म खौर पौदे तुफैली पौदे पैरासाइट्स ये पौदे अपनी खौराब को दोसरे जानवरों या पौदों से हासिल करते हैं पैरासाइट्स जिन पौदों या जानवरों से अपनी गज़ा हासिल करते हैं उस जानवर या पौदे को मेजबान या होश्ट कहा जाता है कसकुटा या अमरलता इसकी बहुत अच्छी मिसाल है ये सुनहरी डोरियों की तरह किसी पौदे से लिप्टी भी होते हैं और उससे अपनी गजा चूँजते रहते हैं रेफलेशिया भी एक पैरसाइट पौदा है जो अपने होश्ट के जड़ों में दाखिल हो जाता है और वहां से अपनी गजा हासिल करता है सिर्फ उसका फूल बाहर जमीन पर खिला हुआ होता है रेफलेशिया दुनिया के सबसे बड़ा फूल है जिसका डायमेटर तकरिबन एक मीटर से भी जादा होता है है और वजशन 10 किराम तक हो सकता है फाइट अब थ्वरा जो दोसरे पौदों की पत्यों पर उखता है एक फंगस है ये और पक्सीनिया भी एक फंगस है इस तरह के और भी बहुत सारे पौदे हैं जो दोसरे पौदों के जिसन पर उखते हैं और उनसे अपनी गजा हासिल करते हैं अब हम बात करेंगे सिंबायोंट्स या सिंबायोटिक प्लांट्स की जब दो पौदे एक दोसरे के साथ रहते हैं और गजा हासिल करने में एक दोसरे की मदद करते हैं तो हम उन्हें सिंबायोंट्स या हम शरीक पौदे कहते हैं ये दोनों एक दूसरे के साथ रहते हैं और एक दूसरे के बगएर ये जिन्दगी नहीं गुजार सकते हैं इसकी कई मिसाले हम देखते हैं जैसे लाइकन एक बड़ी अच्छी मिसाल है लाइकन दरसल ये दो पौदों का मजमुआ है इनमें एक एल्गी होता है और दूसरा एक फंगी होता है और एल्गी और फंगी दोनों एक साथ मिल कर रहते हैं एल्गी जमात का पौदा सुरच की रोशनी में गज़ा तयार करता है जबके फंगी जमात का पौदा ये पानी और मेंदनियात हासिल करता है और दोनों ये चीजें एक दोसरे के साथ शेयर करते हैं और इस तरह दोनों ही जिन्दा रहते हैं सिमायोटिक प्लांट्स की दोसरी मिसाल किसी भी दाल का पौदा है जिनकी जड़ों में गिल्टिया पाई जाती हैं और उन गिल्टियों में राइजोबियम नामी बैक्टिरिया रहता है ये बैक्टिरिया मटर के पौदे को नाइट्रोजन सप्लाई करता है हवा की नाइट्रोजन को लेकर उसे नाइट्रेट बनाकर पौदे को देता है और इसके बदले में दाल का पौदा बैक्टिरिया को गिजा फ्रहाम करता है इस तरह दोनों एक-दोसरे के साथ मिलकर जिन्दगी गुजारते हैं और एक-दोसरे से अलग होकर जिन्दगी नहीं गुजार सकेंगे ऐसे ही पौदों को हम लोग कहते हैं हम शरीक पौदे या सिम्बायोटिक प्लैंट्स प्लैंट नूट्रिशन की तीसरी किस्म है गलाजत खोर पौदे यानि के सैप प्रोफाइट्स ये वह पौदे हैं जो सड़ी गली चीजों पर उखते हैं और उन्हीं से अपनी गजा हासिल करते हैं हम इन्हें गलाजत खोर पौदे इसलिए कहते हैं इन पौदों में क्लोरोफिल बिल्कुल नहीं होता है और सबसे अच्छी मिसाल इनकी फंगस फंगी ग्रूप के पौदे हैं जैसे मश्रूम यानि बैंग छाता एकारिकस और पैनिसीलियम इस्ट, म्यूकर यह सब सेप्रोफाइट्स हैं पौदों में जो चौथी किसम की निट्रिशन पाए जाती है वो है इंसेक्टी वोरस प्लांट्स यानि वो पौदे जो अपनी गजा कीडे मकोडों का शिकार करके हासिल करते हैं यह पौदे कीडों को अपनी तरफ मतवज़ों करते हैं कीडे इनकी तरफ आते हैं और इनके फ्रेब में फंसकर उनका शिकार हो जाते हैं और यह उनको अपने इंजाइम्स के जरिया डाइजेस्ट करके जजब कर लेते हैं संडीव का पौदा एक बड़ी अच्छी मिसाल है किरिमखोल पौदल की के इसके जो टेंटिकल्स होते हैं उन पर कुछ लसदार मादे बिलकुल शबनम की बूदों की तरह चिपके हुए होते हैं और जब कोई कीड़ा इनकी तरफ मतज्जा होता है और उस पर आकर बैठता है तो उसके पैर उसमें चिपक जाते हैं और उसके बाद ये उन्हें शिकार कर लेते हैं वेनस फ्लाइट रेप में दो कांटेदार पतियां होती हैं जो खुली हुवी रहती हैं और जब उन पर कीड़े आकर बैठते हैं तो ये दोनों पतियां बंध होकर आपसे मिल जाती हैं और उसके बाद वो कीड़ा उसके अंदर बंध होकर हजम हो जाता है दोसरी अच्छी मिसाल है पीचर प्लांट निपेंथिस इंडिका पीचर प्लांट यानि ये सुराही नुमा पौदा ये पौदा बिल्कुल एक लंबी सुराही की शकल का होता है और इसका रंग बड़ा खुब्सूरत होता है जिसकी वज़ा से कीड़े इसकी तरफ मतवज में रस मौजूद होते हैं और वो पौदा उनको कीड़ों को डाइजेस्ट कर लेता है एक और पौदा ब्लैडर वर्ट यानि अट्रिकुलेरिया ये भी एक किरिमखोर पौदा है इसकी जड में ननी-ननी थैलिया होती है और ये पानी में मौजूद बहुत छोटे-छोटे कीड़ों को वाटरफली को अपनी तरह मतवजा करते हैं और वो उन थैलियों में जैसे ही घुज जाते हैं और दुबारा निकल नहीं पाते और उसमें वो हजम हो जाते हैं